हेलो तोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर में आप से बात करने वाला हूँ e-pen card के बारे में बराबर में आपको e-pen card दिखा रहा हूँ मैं इस वीडियो में आपको बता हूँगा कि e-pen card को आप normal card में किस तरह से बदल सकते हो मतलब कि इसका जो pen card होता है जो pocket में भी हम रख सकते हैं छोटा pen card उसमें कैसे इसको बना सकते हो तो ये चीज अगर आप करना चाहते हो कि हमारा e-pen से छोटा pen card बन जाए और उसका हम अपने pocket में भी रख ले और उसका use कर ले तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि ये काम आप कैसे कर सकते हो वीडियो को end देखना है skip नहीं करना है वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जाने जो मेरे नामें शाहिद और आप देख रहे हैं शाहिद SS YouTube चैनल पर नहीं हो तो बाई चैनल को सब्सक्राइब किट के बेल नोटिफिकेशन को और पर पेस कर लो ता कि आने वाली मेरी वीडियो के बडेट आपको मिलती रहे तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों अगर आप e-pen को नॉर्मल वाले pen card की तरह यूज करना चाते हो और उसको pocket में भी रखना चाते हो छोटा pen card चाहिए आपको तो उसके लिए आपको करना क्या होगा जैसे के हम pen card apply कर देते हैं उसके 8 दिन के बाद में या 10 दिन के ब और यह हम जो है जब इसका print कर लेते हैं तो यह काफी बड़ी होती है लेकिन हमें इसका यहां पर छोटा वाला यूज करना है तो उसको कैसे करना होगा आप इसमें नीचे में देखिए आपको back side और front side दिखाई दे रही होगी तो आपको क्या करना है आपको जो है इस e-pen क जो है लेकर के जाना है जो csc center होते है लोकवानी केंद्र होते है वहाँ पर होता क्या है वो इसको नीचे से crop करके और print निकाल करके और इसपर lamination करके आपको जो है वो दे देंगे और वो आपकी pocket का size का बन जाएगा यहां नीचे में आप देख सकते हो इसमें cutting के लिए पैन कार्ड बना देंगे और वो बनाने के बाद में आप इसको पॉकिट पगेरा में रख सकते हो इसका यूज कर सकते हो सेम वही चीज होगी जो की हमारा पैन कार्ड होता है बस फर्क यह होगा वह प्लास्टिक का कार्ड होता है और यह जो होगा यह प्लास्टिक का नहीं हो हो तो आप जो है जा सकते हो शोपर और उनसे से कटवा करके और लेमिनेशन करा कर के इसको यूसर कर सकते हो तो इस तरी के साकथ करना है आ अपकी यूद्धा रग plupart रहें कि इसको लाइक कर रहें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भूलें तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में